तो इंतजार की घड़ी खत्म हुई। राजस्थान की भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल में तमाम महकमों का बंटवारा आज आखिरकार हो ही गया। खुद मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने अपने पास गृह, खान, आबकारी और कार्मिक के साथ जीएडी विभाग को रखा है। वहीं डिप्टी सीएम दिया कुमारी को प्रदेश के इस महत्वपूर्ण माने जाने वाले विभागों में से एक वित्त विभाग की कमान सौंपी गई है। इसके अलावा दिया कुमारी के पास पर्यटन सहित छह अन्य और भी विभाग भी हैं, जिसमें महिला एवं बाल विकास विभाग, कला एवं साहित्य विभाग शामिल हैं। डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा को भी परिवहन जैसा महत्वपूर्ण विभाग सौंपा गया है। इसके अलावा उनके पास उच्च शिक्षा, तकनीकी विभाग, आयुर्वेदिक, यूनानी एवं होम्योपैथिक चिकित्सा विभाग शामिल हैं। प्रदेश में किसान नेता की छवि रखने वाले डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा को कृषि, ग्रामीण विकास और आपदा प्रबंधन विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। पूर्ववर्ती वसुंधरा सरकार में भी मंत्री रह चुके गजेंद्र सिंह खींवसर को चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। एक बड़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस बार madan dilawar को शिक्षा विभाग का विशाल महकमा सौंपा गया है, जबकि आखिरी बार उनके पास वसुंधरा सरकार में समाज कल्याण विभाग हुआ करता था। दिलावर के पास पंचायती राज विभाग और संस्कृत शिक्षा विभाग भी एडिशनल में रहेंगे। Babulal Kharadi को, जो जनजातीय क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जनजातीय क्षेत्रीय विकास विभाग का जिम्मा सौंपा गया है। Joraram Kumawat को पशुपालन, डेयरी, गोपालन और देवस्थान विभाग की जिम्मेदारी मिली है। इसके साथ ही लूणकरणसर के Sumit Godara को भी एक महत्वपूर्ण मंत्रालय सौंपा है। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री होंगे अब से Sumit Godara. केंद्र और राज्य सरकार की तमाम जन कल्याणकारी और सीधे आपूर्ति करने वाली योजनाओं का संचालन उनकी देखरेख में ही होगा। सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात यह है कि नई भजनलाल सरकार में एक और परंपरा टूटी है। दरअसल मुख्यमंत्री अमूमन ज्यादातर विभाग अपने पास रखा करते थे अब तक, लेकिन इस बार ज्यादातर विभाग मंत्रियों को सौंप दिए गए हैं। एक और चौंकाने वाली बात यह है कि पहली बार ही मंत्री बन, बने विधायकों को बड़े और महत्वपूर्ण विभागों के स्वतंत्र प्रभार सौंप दिए गए हैं। केंद्रीय नेतृत्व ने और प्रदेश नेतृत्व ने उन पर विश्वास जताया है। मंत्रिमंडल पोर्टफोलियो में इस बार बहुत कुछ रोचक और चौंकाने वाला इस बार नजर आ रहा है। सरकार के प्रमुख विभागों में से एक है UDH विभाग। प्रदेश के शहरी सौंदर्यीकरण के आधारभूत ढांचे की धुरी इसी विभाग पर टिकी हुई है। यह विभाग अमूमन शहरी क्षेत्र के विधायकों को ही दिया जाता रहा है। यह विभाग गहलोत सरकार में शांति धारीवाल के पास हुआ करता था, जो इस बार भजनलाल सरकार में झाबर सिंह खर्रा को दिया गया है। झाबर सिंह खर्रा खालिस ग्रामीण इलाके से आते हैं और गांव में ही रहते हैं। इसके अलावा सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग अभी तक की सरकारों में दलित विधायकों को ही सौंपे जाते रहे हैं, लेकिन इस बार Avinash Gehlot को यह विभाग सौंपकर कहीं ना कहीं नवाचार पेश किया गया है। हालांकि Avinash Gehlot अविनाश गहलोत माली समाज से आते हैं, लेकिन यह भी बात याद रखने वाली है कि जो सामाजिक समरसता की क्रांति देश में जिसके सूत्रधार बने थे महात्मा ज्योतिराव फुले, वे भी माली समाज से ही आते थे। इसके अलावा हीरालाल नागर को ऊर्जा विभाग सौंपा गया है, जो कि बड़ा चुनौती भरा विभाग कहा जा सकता है।
Kanhaiya Lal Choudhary को पीएचडी विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। लूणी के Jogaram Patel जैसा कि एक बुद्धिजीवी के तौर पर अपनी अलग छवि रखते हैं, उन्हें संसदीय कार्य मंत्री का जिम्मा सौंपा गया है। राजस्थान के महत्वपूर्ण विभागों में खान मंत्रालय सबसे ज्यादा चर्चाओं में रहता है। इसकी वजह है पिछले डेढ़ दशक से इस विभाग में जमकर स्कैम हुए हैं। विभागीय उच्चाधिकारियों के घोटालों में लिप्तता और बंदर बांट के आरोप लगे हैं। इस विभाग को मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने खुद के पास रखा है। कहीं ना कहीं विभागों के बंटवारे में इस बार विकेंद्रीकरण पर सबसे ज्यादा ध्यान दिया गया है। ज्यादातर मंत्रियों को स्वतंत्र प्रभार दिए गए हैं। पुष्कर विभाग विधायक Suresh Singh Rawat को जल संसाधन विभाग सौंपा गया है। Hemant Meena को राजस्व एवं उपनिवेशन विभाग, पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके Rajyavardhan Singh Rathore को इस बार उद्योग और वाणिज्य मंत्रालय दिया गया है। बहुत महत्वपूर्ण विभाग है। इसके अलावा उनको सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, खेल मामलात विभाग भी सौंपा गया है, जो विभाग केंद्रीय मंत्री रहते हुए भी इनके पास रह चुके हैं। राज्य मंत्री संजय शर्मा को वन विभाग, वन विज्ञान और प्रौद्योगिकी, विजय सिंह चौधरी को राजस्व उपनिवेशन सैनिक कल्याण, के के विश्नोई को उद्योग वाणिज्य विभाग, खेल एवं युवा मामलात, गौतम कुमार दत्त को सहकारिता विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसके अलावा सबसे ज्यादा एजुकेटेड जो विधायक हैं उनमें से मंजू बाघमार को पीएच पीडब्ल्यूडी महिला एवं बाल विकास विभाग, ओटाराम देवासी को पंचायती राज, ग्रामीण विकास एवं आपदा प्रबंधन। अभी करणपुर से भाजपा के प्रत्याशी रहते हुए ही मंत्री चुन लिए गए सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को कृषि विपणन, आईजीपीआरएस, अल्पसंख्यक मामलात विभाग दिया गया है। तो राजस्थान की भजनलाल सरकार का पूरा लवाजमा अब तैयार हो चुका है विकास की इबारत लिखने के लिए। अब देखना होगा कि किस तरह का रोड मैप तैयार करके यह इबारत लिखी जाएगी। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।